ग्यानवन्थर में आप सभी का हार्दिक भिनंदन करते हैं मैं हूँ सुबोध और दोस्तो आज के अपने इस वीडियो में हम आपको गववन्स की महिमा और राजा दिलिप की कथा बतलाने वाले हैं तो चलिए दोस्तो बिना कोई दिरिके वे सुरू करते हैं इस वीडियो को और बतलाते हैं आपको राजा दिलिप की कथा के बारे में दोस्तो रगुवन्स का आरंब राजा दिलिप से होता है जिसका बड़ा ही सुंदर और विशद वर्नन महा कभी काली दास ने अपने महा काब्य रगुवन्सम में किया है काली दास ने राजा दिलिप, रगु, अज, दसरत, राम, लव, कुस, अतिती के बाद के 20 रगुवन्सी राजाओं की कथाओं का समयोजन अपने काब्य में किया है राजा दिलिप की कथा भी उन्ही में से एक है दोस्तो राजा दिलिप बड़े ही धर्म, परायन, गुनवान, बुद्धिमान और धनवान राजा थे यदि कोई कमी थी तो वह यह थी कि उनका कोई संतान नहीं था सभी उपाय करने के बाद भी जब कोई सफलता नहीं मिली तो राजा दिलिप अपनी पतनी सुधा छिना को लेकर महरसी वसिष्ट के आस्रम संतान प्राप्ती का असिरवात प्राप्त करने पहुंचे महरसी वसिष्ट ने राजा का अतिथी सतकार किया और आने का प्रियोजन पूछा तो राजा दिलिप ने अपने निसंतान होने की बात महरसी वसिष्ट से बताई तब महरसी वसिष्ट बोले हे राजन तुमसे एक अपराध हुआ है इसलिए तुम्हारी अभी तक कोई संतान नहीं हुई है तब राजा दिलिप ने अश्चरे से पूछा गुरुदेब मुझसे ऐसा कौन सा अफ्राद हुआ है कि मैं अब तक निसंतान हूं कृपा करके मुझे बताईए महरसी वसिष्ट बोले हे राजन एक बार की बात है जब तुम देवताओं की एक युद्ध में सह कठी चर रही थी तुम्हारा अपराद यह है कि तुमने सिग्रता बस अपना बिमान रोक कर उन्हें प्रनाम नहीं किया जबकि राजन यदी रास्ते में कहीं भी गौववंस दिखाई दे तो दाई और होकर राह देते हुए उन्हें प्रनाम करना चाहिए यह बात तुम्ह कि मारे घर अभी तक कोई संतान नहीं हुई है महरसी वसिष्ट की वात सुनकर राजा दिलिब बड़े दुखी हुए आखों में असुरू लेकर और बिनम्रता पुर्वकात जोड़कर राजा दिलिब गुरु वसिष्ट से फ्रातना करने लगे गुरु देव मैं मानता हू की मुझसे अफराद हुआ है किन्तु अब इसका कोई और तो उपाय होगा ही तब महरसी वसिष्ट बोले एक उपाय है राजन ये है मेरी गाय नंदनी जो कामधिनू की ही पुत्री है इसे ले जाओ और इसके संतुष्ट होने तक दोनों पति-पतनी इसकी सेवा करो और इस जब नंदनी चलती तो वह भी उसी के साथ साथ चलते जब वह रुख जाती तो वह भी रुख जाते दिन भर उसे चराकर संध्या को उसके दुगद का सेवन करके उसी पर निरवाह करते थे एक दिन संयोग से एक सिह ने नंदनी पर आकरवन कर दिया और उसे दबोच लिया उस समय राजा दिलिप कोई अस्तर सस्तर चलाने में भी असमर्थ हो गये थे कोई उपाय ना देखकर राजा दिलिप सीह से प्रातना करने लगे हेवन राज कृपा करके नंदनी को छोड़ दीजिए यह मेरे गुरु वसिष्ट की सबसे प्रिये गाय है मैं आपके भोजन की अन्य ववस्था कर दूँगा तो सीह बोला नहीं राजन यह गाय मेरा भोजन है अता मैं इसे नहीं छोड़ूँगा इसके बदले तुम अपने गुरु को सहस्तरों गाय दे सकते हो बिल्कुल निर्वल होते हुए राजा दिलिप बोले हेवन राज आप इसके बदले मुझे खालो लेकिन मेरे गुरु की गाय नंदिनी को छोड़ दो तब सीह बोला यदि तुम्हें प्रानों का मोह नहीं तो इसके बदले स्वैम को प्रस्तुत करो मैं इसे भी छोड़ दूँगा कोई उपाय ना देखकर राजा दिलिप ने सीह का प्रस्ताव सुईकार कर लिया और स्वैम सीह का आहार बनने के लिए तैयार हो गये सीह ने नंदिनी गाय को छोड़ दिया और राजा को खाने के लिए उसकी और जप्टा लेकिन तत्चन हवा में गायव हो गया तब नंदिनी गायव बोली उठो राजन यह माया जाल मैंने ही आपकी परिक्षा लेने के लिए रचा था जाओ राजन तुम दोनों दमपत्ती ने मेरे दुग्द का निर्वाह किया है अता तुम्हें एक गुनवान बलवान और बुद्धिमान पुत्र की प्राप्ती होगी इतना कहकर नंदिनी अंतरध्यान हो गई उसके कुछी दिन बाद नंदिनी के आसिरवाद से महरानी सुदचिना ने एक पुत्र को जन्म दिया और वह आगे जाकर रघु के नाम से बिख्यात हुआ उसके प्राकर्म के कारण ही इस बंस को रघु बंस के नाम से जाना जाता है महाकवी कालिदास ने भी इसी रघु के नाम पर अपने महाकाब्य का नाम रघु बंसम रखा दोस्तो इस कहानी से हमें सिक्षा मिलता है कि यदि कोई बांज स्त्री भी केवल गव दुग्ध पर निर्वाह करे तो उसका बांजपन दूर हो सकता है यदि गाय के दूद की तुलना अमरित से की जाए तो कोई अतिस्वक्ती नहीं होगी क्यूंकि उसमें बल और बुद्धी को बढ़ाने की अध्भुत्षमता होती है अब तो दोस्तों गव मुत्र और गाय के घी के कई प्रमानिक प्रियोग खोजे जा चुके हैं जो बैज्यानिक रूप से कई बिमारियों में उपचार के रूप में सही सिध्ध किये जा चुके हैं गौमाता के बारे में और अधिक कुछ कहने के बजाए अब मैं केवल इतना ही कहूंगा फ्रेंड्स कि जितनी सेवा हम गाय के लिए करते हैं उसके सैकड़ो गुना सेवा वो हमारे लिए कर देती है बिस्वास नहीं हो तो जाच करके देख लीजिएगा तो उम्मीद करते हैं फ्रेंड्स आप सभी को हमारे वीडियो पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा और दोस्तो ऐसे ही धर्म और इतिहास से जुड़े हो ग्यान वर्थक वीडियो देखते रहने के लिए आप मारे चैनल ग्यान मंथन को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा आप मारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और देखते रहे जानते रहे धन्यवाद जय हिंद